सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकान को ज़रूर प्रैस करें जिसे लेटेस्ट एजूकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे इस वीडियो में मैं आपको फिक्स रेट बॉन्ट फ्लोटिंग रेट बॉन्ट और नोट्स का बेसी कॉंसेप्ट एक्जेम्पल के साथ समझाँगा तो सबसे बहले समझते हैं के बॉन्ट क्या होता है जिसके उपर जो इशू का रहा है उसकी स्टेंप लगी होती है साथ में इसके उपर वैलियो लिखे होती है कि ये बॉन्ट कितनी वैलियो रखता है 1000 की वर्थ रखता है 2000 की रखता है वो उपर लिखा होता है और साथ में maturity time period और interest भी लिखा होता है जो बाउन को इशू का रहा हुता है हम उसको बाउन इशूर बोलते हैं और जो बाउन को अपने पास खरीद के रख लेता है उसको हम बाउन होल्डर बोलते हैं अभी बात आजेती कि लोग इसको क्यों खरीदते हैं लोगों को क्या बेनिफिट होता है लोग इसको इसलिए खरीदे हैं लोगों को ये बेनिफिट होता है कि लोगों कि शक्रिव पर इंट्रेस्ट मिलता है प्रिंसिपल अमовых तो मिलती है और साथ में इंट्रेस्ट भी मिलता है अजाफी में मनाफ़ा भी मिलता रहता है लाइक अभी 5 साल का बाउंड है तो 5 साल बाद जो for example 1000 पे किसी ने बाउंड 5 साल का खरीद है तो 5 साल बाद company या जो भी issue का रहा है वो 1000 पे भी उसे देगा और साथ में 5 साल तक उसे अजाफी में इंटरस्ट भी देता रहेगा annually या semi annually जो भी agreement हुआ है जितनी भी percentage में टरस्ट देना है वो इसको देता रहेगा तो इसलिए लोग इसको खुशी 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 खरी लेते हैं अभी बात आ जाती कि fixed rate bond क्या होता है fixed rate bond वो bond होता है जिसके उपर जो interest rate मिलने हो पहले से decide हुआ ओते ही कि हमने इतना interest देना है fixed होता है कि हमने आपको अगर 5 साल का bond है तो 5 साल में आपको 10% interest हे साल देना है और इस तरह भी हो सकता है कि तीन साल का bond है या 10 साल का bond ले लें तो अभी उसके उपर इस तरह भी हो सकता है कि पहले से company decide कर ले कि पहले साल आपको हम 20% interest देंगे, दूसरे साल आपको 10%, तीसरे साल आपको 5% और चोते साल आपको फिर 15% इस तरह मतलब different rate जो है interest rate company पहले से decide करके बता देती है तो student समयते हैं कि यह floating rate है क्योंकि interest जो है वो change हो रहा है, नहीं, नहीं, इधर से mistake करते हैं student यह fixed rate bond है, क्यों? क्योंकि company ने पहले से decide कर दिया, pre-decide है कि आपको इतना rate interest मिलना है, तो इसलिए हम इसको fixed rate bond बोलेंगे, जिसमें company ने पहले से decide किया हो कि आपको interest rate इतना मिलना है वो fixed rate bond में आएगा, floating rate bond क्या होता है, floating rate bond वो rate bond होता है, जिसके अंदर, जो interest है, वो depend करता है market rate के ऊपर, money market के rate के ऊपर, जितना market में rate चाल रहा है, उसके मताबिक ही bond के ऊपर rate आपको मिलेगा, अभी आपको पता है कि next month bond के market rate क्या हो नहीं, तो इसलिए bond के उपर interest मिलना ह वो भी आपको नहीं पता हुता है totally depend on market आपको नहीं पता कि next year इसके market rate किया होगा तो इसलिए market के साथ ये link होता है और notes और bond का concept बिलकुल same है bond मैंने आपको पताया इसका maturity time period 10 साल से जहदा होता है और जो notes होते हैं और जो notes होते हैं notes भी और bond भी that security है I hope आपको इन दोनों तीनों का concept क्लियर हो चुका होगा floating rate bond floating rate notes और fixed rate bond का वीडियो ची लगी हो तो subscribe और like करना मत बुलिएगा अपना बहुत क्यार रखिएगा दौाओं में याद रखिएगा good bye